दोस्तों, Xiaomi ने एक बार फिर से मोबाइल फ़ोन इंडस्ट्री को कंफ्यूज करने के लिए लॉन्च कर दिया है अपना एक और नया फ़ोन, जो कि है Redmi 9 Prime। अब दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही आपको कंक्लूजन दे दूं कि यह फ़ोन दस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आपके लिए एक बेस्ट डिवाइस हो सकता है। जी हाँ, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, चलिए बात करते हैं आज के इस वीडियो में। सबसे पहले बात करते हैं प्राइस की। तो आपको बता दें कि यहाँ पर लॉन्च हुए हैं दो वेरिएंट, जिसमें जो बेस वेरिएंट है वो है चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ में, और ये हमें मिलता है सिर्फ डबल नाइन डबल नाइन की प्राइस में, मतलब दस हज़ार रुपये से अंदर की प्राइसिंग में आपको ये फ़ोन देखने को मिल जाता है। लेकिन इसका जो दूसरा वेरिएंट है वो है चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज, जिसका प्राइस मुझे लगता है कि थोड़ा सा ज़्यादा रखा गया है, और ये है ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। सिर्फ चौंसठ जी बी स्टोरेज एक्स्ट्रा के लिए आपको दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। तो ये वाला जो वेरिएंट है वो थोड़ा सा महंगा है, लेकिन जो चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट है, मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छी प्राइसिंग के साथ में हमको देखने को मिलता है और ये आपके लिए एक बेस्ट फ़ोन हो सकता है। और ये इस प्राइस में बेस्ट फ़ोन क्यों हो सकता है, चलिए बात करते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सवाल कि अगर आपका बजट है दस हज़ार रुपये का, तो आप redmi brand को ज़्यादा प्रेफर करते हैं या फिर Realme brand को, या फिर और कोई ब्रांड, नीचे आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डिज़ाइन की। तो डिज़ाइन में कुछ एक्स्ट्रा देखने को नहीं मिलेगा, वैसा ही टिपिकल redmi वाला लुक आपको देखने को मिलता है, जैसा कि हमें Redmi 8A में या फिर Redmi 8A Dual में देखने को मिलता था, कुछ इसी तरीके का डिज़ाइन है। हालांकि यहाँ पर जो कैमरा शेप है उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। फ्रंट साइड में भी वही आपको एक वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिलेगी, जहाँ पे 6.53 इंचेस का स्क्रीन साइज़ है। तो डिज़ाइन अट्रैक्टिव नहीं है, डिज़ाइन बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि हम redmi के फ़ोन में देख चुके हैं। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले की, तो ये आपको मिलता है 6.53 इंचेस का। जी हाँ, बड़ा डिस्प्ले है जो कि हमने Redmi Note 9 में भी देखा था। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात यह है कि ये आपको मिलता है फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में। तो दस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में अभी तक जो भी हम फ़ोन देख रहे हैं उसमें आपको एक एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर मिलता है फुल एच डी प्लस डिस्प्ले। तो ये इस फ़ोन का सबसे पहला की हाईलाइट फीचर है कि दस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में भी अब आपको full H D plus display देखने को मिल रहा है। अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों इस फ़ोन के कैमरास की, तो क्वाड कैमरा सेटअप आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जहाँ पर थर्टीन मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड सेंसर, फाइव मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर और टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। और जो फ्रंट कैमरा है वो है एट मेगापिक्सल का। और अगर मैं बात करता हूँ इस फ़ोन की दूसरे की हाईलाइट फीचर की, तो वो होने वाला है इस फ़ोन का परफॉर्मेंस, क्योंकि यहाँ पे हमें देखने को मिलता है मीडियाटेक का हीलियो जी एटी चिपसेट, और जी एटी चिपसेट का परफॉर्मेंस हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो दस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। और हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो रैम यूज़ की गई है वो भी L P D D R four X RAM है। अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों इस फ़ोन की बैटरी की, तो ये भी इस फ़ोन का की हाईलाइट फीचर है कि यहाँ पर आपको पाँच हज़ार बीस एम एच का बैटरी देखने को मिल रहा है, तो काफ़ी बड़ा बैटरी है। इसके अलावा ये 18 वोट के फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, लेकिन 18 वोट का चार्जर आपको इनबॉक्स देखने को नहीं मिलेगा, ये आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। बॉक्स में सिर्फ आपको 10 वोट का चार्जर ही देखने को मिलने वाला है, लेकिन सपोर्ट करता है, ये अच्छी बात है।
इसके अलावा यहाँ पर आपको जो चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है वो भी टाइप सी है, तो ये भी अच्छी बात है। और इसके अलावा यहाँ पर आपको प्रोटेक्शन के लिए पी टू आई कोटिंग और कुछ इस तरीके की चीज़ देखने को मिल जाती हैं। दोस्तों यह फ़ोन काम करता है एम आई यू आई इलेवन पे, जो कि बेस्ड है एंड्रॉयड टेन पर। और हाँ, अगर हम बात करते हैं सिक्योरिटी की, तो यहाँ पे आपको फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है रियर साइड में। फेस अनलॉक का फीचर भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो कुल मिलाकर वो सारी चीज़ें हैं जो कि हम ढूंढना चाहते हैं दस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में। तो मुझे लगता है कि दस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और अगर आप भी ढूंढ रहे हैं कोई ऐसा फ़ोन जहां पे आपको दस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिले, डिस्प्ले अच्छा देखने को मिले, आपको बैटरी अच्छा देखने को मिले, तो वो सारी चीज़ें इस फ़ोन में अवेलेबल हैं। तो दोस्तों बेझिझक आप Redmi 9 Prime का जो स्टार्टिंग वाला वेरिएंट है, जो बेस वेरिएंट है, चार जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज, जो कि डबल नाइन डबल नाइन का है, उसको आप खरीद सकते हैं। लेकिन जो इसको ऊपर वाला वेरिएंट है बारह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में जो लॉन्च हुआ है एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ में, उसको आप ना खरीदे तो अच्छा होगा क्योंकि वो ओवर प्राइस है। लेकिन हाँ, जो बेस वेरिएंट है डबल नाइन डबल नाइन का, इसे आप बेझिझक खरीद सकते हैं। तो बस यही था आज के इस वीडियो में दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियोस देखना, चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।